हम प्रचंड बहुमत से दोनों जीतेंगे, क्योंकि देखिए जनता भाजपा के जो मिसरूल से, केंद्र सरकार के मिसरूल से जनता त्रस्त हो गई थी। जनता न केवल बिहार में भाजपा मुक्त बिहार का सरकार चाहती है, जनता पूरे देश में भाजपा मुक्त भारत चाहती है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। आज सीबीआई कोर्ट में पेशी हुई उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav की और उनकी जमानत बरकरार रखी जाएगी, ये फैसला आया है स्पेशल कोर्ट से। अब ऐसे में प्रतिक्रियाएं निकल के आ रही हैं, आगे Mokama और गोपालगंज में चुनाव भी होने हैं। इन तमाम मुद्दों पर इस वक्त हमारे साथ JDU के प्रवक्ता Dr Sunil मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आज जिस तरीके से तेजस्वी जी को जमानत मिल गई, आपने देखा वकीलों ने दलील दी, चाहे वो सीबीआई की तरफ से जो वकील हों या फिर Tejashwi yadav की तरफ से वकील हों, तो ऐसे में कैसे देखते हैं जजमेंट को?
देखिए, कोर्ट के फैसले का हम सम्मान करते हैं और कोर्ट के फैसले ने एक बार स्पष्टता बता दिया है, जिस तरह सीबीआई की याचिका को कोर्ट ने नामंजूर किया है, तो एक तरह का आई ओपनर है कि सीबीआई अपने राजनीतिक विद्वेष और राजनीतिक इस्तेमाल का शिकार ना हो, क्योंकि उसी के कारण जिस तरह से सीबीआई का केंद्र या अन्य केंद्रीय एजेंसियों का केंद्र सरकार दुरुपयोग कर रही है, उसी क्रम में ये जो सीबीआई ने याचिका दायर की,
नहीं, वो कहते कि वो धमका रहे थे।
उन्होंने याचिका दायर करने का मकसद हमने बताया, उनका जो याचिका दायर किया उसको कोर्ट ने टर्न डाउन कर दिया और तेजस्वी जी को एक लॉ अबाइडिंग सिटीजन माना। और ठीक है, कुछ अपना उन्होंने एक जनरल सामान्य बातें कही कि ऊंचे पद पर बैठा कोई भी व्यक्ति को अपने शब्दों के चयन में सावधानी बरतनी चाहिए, ये एक सामान्य सा सेंटेंस है सबके लिए। लेकिन सीबीआई के याचिका को नामंजूर किया गया और हम आशा करते हैं कि सीबीआई इसे सीख लेगी और राजनीतिक प्रतिद्वंद्विता या केंद्र सरकार के द्वारा उसका जो गलत इस्तेमाल हो रहा है उससे वो थोड़ा सा रेजिस्ट करेगी और सीबीआई के लिए एक लेसन है। और जनता के बीच में, जनता के बीच में माननीय Tejashwi yadav जी को एक तरह से एक सीबीआई, एक, एक कोर्ट ने एक क्लीन चिट दी है और पूरे विश्वास के साथ क्लीन चिट दी है। हम इस फैसले का स्वागत करते हैं।
जिस तरीके से अब Mokama और गोपालगंज में उपचुनाव होने हैं, ये Mahagathbandhan की सरकार बनने के बाद ये पहला उपचुनाव है, लिटमस टेस्ट है आप लोग का, क्या लगता है दोनों ही सीटों पर आप तो कहेंगे यही कि हाँ हमारी जीत हो रही है?
देखिए, लिटमस टेस्ट का क्या कहा, जिस वक्त जो हम लोगों ने माननीय नीतीश कुमार जी और आरजेडी ने मिलकर के एक पूरे सत्ता से बेदखल किया भाजपा को और सारी पार्टियां एक तरफ आईं, तो अब जो उपचुनाव के परिणाम में क्या कोई संशय या कोई शक शुबा भी है क्या? हमें लगता है कोई है। हम प्रचंड बहुमत से दोनों जीतेंगे, क्योंकि देखिए जनता भाजपा के जो मिसरूल से, केंद्र सरकार के मिसरूल से जनता त्रस्त हो गई थी। महंगाई का आलम देख लें तो खाद्य वस्तुओं में भी जीएसटी लगा पहली बार। बेरोजगारी की बात कर लें तो जो भाजपा सरकार ने प्रतिवर्ष दो करोड़ रोजगार का वायदा किया था, आठ वर्षों में वो सोलह करोड़ रोजगार हुआ। वो देने के देने के बजाय जितनी रोजगार थे वो ख़त्म किए गए, ठेका प्रथा लागू किया गया, सामाजिक और सांप्रदायिक सौहार्द का वातावरण बिगाड़ा गया। तो जनता त्रस्त है। जनता न केवल बिहार में भाजपा मुक्त बिहार का सरकार चाहती है, जनता पूरे देश में भाजपा मुक्त भारत चाहती है, जिसका शुरुआत हम
नहीं, चलिए बिहार की हम बात करें तो क्या बिहार में भाजपा मुक्त बिहार हो पाएगा?
भाजपा मुक्त बिहार हो गया है। अब यहाँ से जो जो रणभेड़ी बजी है वो पूरे भारतवर्ष के लिए एक अग्रणी भूमिका निभाएगी।
नहीं, गोपालगंज में Mokama दोनों जगह आप जीतेंगे, तय है।
देखिए, प्रचंड बहुमत से जीतेंगे, प्रचंड बहुमत से जीतेंगे। हम कोई सेंस ऑफ रिलैक्सेशन में नहीं है, खुशफहमी में नहीं है, प्रचंड बहुमत से जीतेंगे क्योंकि जनता का आशीर्वाद हमारे साथ है और पूरे विपक्षी एका का प्रतीक जो हमने नम, जो हमने मॉडल बिहार में दिया है, जो अन्य पूरे देश में आप देंगे, उसका निश्चित ही आप देखेंगे उसके सकारात्मक परिणाम उपचुनाव में परिलक्षित होंगे।
लंबी फौज उतार रखी है BJP ने Mokama में, गोपालगंज में चालीस स्टार प्रचार उतारा है।
देखिए, वो 40 स्टार प्रचारक उतारे या 400 स्टार प्रचारक उतारे या उनके जो दो स्टार प्रचारक जो है वो लोग भी आके आ जाएं, क्योंकि तो भी क्या होगा ये पता है। पिछले चुनाव में सारे लोग यहाँ पर 55 मीटिंग तो प्रधानमंत्री ने किया था, तो क्या हुआ रिजल्ट? वो आ जाएं अपनी जगह, आते हैं जाते हैं, अपना करते हैं, मैनेज्ड बोर्ड मैनेज्ड भीड़ जुगाड़ करते हैं। हमें पूरा आप देख लिए, जब जब अलग अलग जब उनसे Mahagathbandhan चुनाव लड़ा था भाजपा से, तो भाजपा के प्रधानमंत्री का हमें लगता है अनेकों सभाएं हुई थी, सारे हथकंडे अपनाए गए, आरक्षण और सब सब हथकंडे अपनाए गए, लेकिन तो भी क्या हुआ चुनाव परिणाम में भाजपा का क्या हुआ? तो यहाँ तो दोनों सीट में स्पष्ट है कि एक भी सीट भाजपा को नहीं मिलने वाला है, ये पता है। भाजपा की ये छटपटाहट में वो 40 उतर जाएं, अपने अली बाबा के साथ 40 उतर जाएं, तो भी यहाँ कुछ नहीं होने वाला है।
देखिए, भाजपा की कितनी बड़ी फौज उतर जाए, बिहार में Mahagathbandhan की सरकार जब बन चुकी है तो गोपालगंज की सीट हो या Mokama की सीट हो सीट हो, दोनों ही सीटों पर प्रचंड जीत होगी, ऐसा JDU के प्रवक्ता Dr Sunil कह रहे हैं, दावा कर रहे हैं। अब देखना यह है कि तीन नवंबर को जब वोटिंग होगी, जनता किसके समर्थन में अपने मताधिकार का प्रयोग करेगी और फिर छः नवंबर को जब काउंटिंग होगी तब फैसला जब सामने निकल के आएगा तब पता चलेगा कि किसके दावों में कितना दम दिखा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।